Hello friends, welcome in new tutorial part. एक ऐसा Tutorial मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ अभी जो लाइक एक subscriber का डिमांड था और वो subscriber ये चाहते थे, मैंने बहुत ही अर्लियर, तो मैं एक प्रोजेक्ट में था जैसा कि मैंने आपको दे दिया अभी blender का ऑलमोस्ट मैंने modeling डन कर दिया। आगे का जो प्रोसेस होगा हल्क का वो मैं टेक्सचरिंग भी बताऊंगा, बट अभी फ़िलहाल मैं एक नया ट्यूटोरियल्स भी इसके साथ पैरेलल चलाऊंगा एंड इसके बाद और भी कुछ नया कॉन्सेप्ट होगा तो मैं डिमांड के अकॉर्डिंग मैं model दिखाऊंगा आपको करके। आफ्टर that बहुत सारी चीज़ें हैं जो आगे हमें टेक्सचरिंग, लाइटिंग और rendering and dynamics, animation, rigging सब समझना है वन बाय वन। तो चलो मैं अभी देख, देखता हूँ कि एक फरी कैरेक्टर के लिए एक subscriber ने रिक्वायर, रिक्वेस्ट किए थे, तो उस रिक्वेस्ट पे मैं एक, एक subscriber का रिक्वेस्ट पे मैं सोच रहा हूँ कि एक ट्यूटोरियल्स को बना के दो और ये छोटा सा प्रोजेक्ट होगा, हो सकता है एक दो तीन पार्ट में ही ख़त्म हो जाएगा। तो चलो देखते हैं दो या तीन पार्ट में कितना पार्ट में मैं जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करने की कोशिश करता हूँ। तो चलो let's start and enjoy कीजिए। तो मैं इसको आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, जो एक जस्ट एक, एक जो वे में बता रहा हूँ इसका एक बिल्कुल एक प्रोडक्शन वे में जा सकता है ये model, जो आप अगर आप सीख लेते हो, ऐसे कवर कर लेते हो आप टेक, इस टेक्निक को, तो रियली में, और ये बहुत ही फास्ट modeling होगा। तो चलो ये, इस टाइप का जो model हम बनाना चाहते हैं तो मैं आपको जस्ट स्टार्ट करता हूँ। जो आप इसका आउटपुट भी देख रहे हो कैसा आउटपुट होगा, ये समथिंग लाइक ए bolt का जो dog, हमने जो एक बहुत ही क्यूट सा dog देखा था उस फिल्म में, बहुत अर्लियर था वो मूवी, तो बहुत ही हिट मूवी थी वो। तो चलो उसी का एक कैरेक्टर मैं बना के दिखाता हूँ आपको इस टेक्निक में, तो मज़ा आ जाएंगे कि चलो blender में ये चीज़ हम बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं। First of all we have jump on my Blender, my lovely Blender, and just मैं क्या करूँगा, इस, इसके क्यूब को छोड़, छोड़ के मैं कैमरा और लाइट्स को लाइक हाइड कर दूंगा। ओके, सबसे फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास रेफरेंस है, जो मैं रेफरेंस आपको जस्ट रिकॉल करता हूँ। तो रेफरेंस मेरा लेफ्ट और फ्रंट का है, तो मैं लेफ्ट पे पहले जंप करता हूँ बाय प्रेसिंग वन, then one पे जंप करने के बाद जस्ट आप वन प्रेस करते हो तो आप नम लॉक वन पे आप फ्रंट व्यू में जाते हो। तो जस्ट ये फ्रंट व्यू का रेफरेंस फाइल को शिफ्ट ए से प्रेस करके आप बाय इमेज आप रिकॉल कर सकते हो एज ए रेफरेंस। तो जो, जो मैं जस्ट शिफ्ट ये प्रेस करके ये मेनू जो आता है जस्ट क्रिएट मेनू, तो मैं इसे एक रेफरेंस का नोड लेता हूँ और इस नोड पे मैं लिंक देता हूँ जो अप, अपने पास है। तो चलो इस ड्राइव में हम जाते हैं, कौन सा ड्राइव में है हम देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। Sorry, not create new folder, I drive में I think मैंने रखा है एक इमेज, आपका जो भी होगा वहाँ से आप ले सकते हो। आप इमेज का मैं लिंक भी दे दूंगा, आप डाउनलोड कर लोगे इसे, then अपने काम में लाओगे। तो चलिए यहाँ पे हमारा, हमारे पास एक bolt Blender dog का, सॉरी हमने फोल्डर बनाया था लेकिन समहाउ इसमें नहीं है, I drive में जाना था, सॉरी मैं अदर ड्राइव में मैं फाइंड अप कर रहा था। चलो ठीक है, तो यहाँ से मैं Blender लर्निंग में हमने एक dog प्रोजेक्ट करके यहाँ पे दो फाइल को रेफरेंस को रखा, बाकी का फाइल मैं यहीं पे सेव करने वाला हूँ। तो अभी फ्रंट व्यू पे हूँ मैं, लाइक आप ऐसा देख सकते हो यहाँ पे फ्रंट और ऑर्थोग्राफिक्स व्यू। तो ऑर्थोग्राफिक्स व्यू मतलब प्लेनर है, तो dog जेपीजी फ्रंट को डबल क्लिक करके इंपोर्ट कर लिया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज आ रहे हैं। शिफ्ट जेड प्रेस करते हो तो आपको वायर फ्रेम में दिखता, तो आपको बैकग्राउंड में देखोगे कि ये जो लाइन आ रहे हैं ब्लू कलर का which is the Z axis, तो ये जेड एक्सिस बिल्कुल सेंटर में नहीं आ रहा है dog के हिसाब से। तो dog इमेज सेलेक्ट करके मैं थोड़ा सा इसको मूव कर दूंगा जस्ट इसके बीच में। तो चलो अप्रोक्सीमेट आप एक जस्ट आइडिया ले लो, बाकी तो ये रेफरेंस है तो मैं इस तरीके का रेफरेंस रखा हूँ यहाँ पे। और again jump on side view, तो साइड व्यू के लिए थ्री प्रेस कर दो की बटन नम पैड पे, तो आप थ्री बटन थ्री पे चले जाते हो। Then just shift A press करो और यहाँ पे भी मिलेगा सेम इमेज के अंदर रेफरेंस। और this time I will import side dog JPG, then just import it. तो चलो इंपोर्ट तो हो जाते हैं, लेकिन आप मिडिल माउस बटन ड्रैग करके एक बार आप देखोगे कि ये थोड़ा सा एक इक्वल होना चाहिए लेंथ, इसके जो हाइट है वो इसके हाइट के इक्वल होना चाहिए। तो चलो ये हम थोड़ा सा मिला लेते हैं। आप पहले वीडियो में भी मैं बताता हूँ, और हमेशा कुछ नए स्टूडेंट्स होते हैं जिनको नए लोग जो करना चाहते हैं उनके लिए बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं, तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, थोड़ा दो एक मिनट लगते हैं इसमें। अब चलिए एक कंट्रोल ए करके मैं, सॉरी शिफ्ट ए प्रेस करके मैं एक मेश लूँगा which is the plane mesh. और प्लेन मेश लेने का मेरा मकसद है इसको मेजरमेंट करना। आप शिफ्ट जेड प्रेस करके फिर से इसको सॉलिड मोड में देखो तो आप देखोगे चलो ये dog का जो हेड है, टॉप हेड, मतलब अगर मैं ईयर को छोड़ देता हूँ, सिर्फ हेड का जो टॉप है which is there ये, और एक और शिफ्ट डी से डुप्लीकेट कर लिया और इसको जेड एक्सिस पे डाउन करते हैं नीचे, तो नीचे का फुट का जो मतलब मिनिमम और मैक्सिमम जो इसका डिस्टेंस है इस dog का, उसके हिसाब से मैं एक प्लेन का हाइट ले लिया। तो अभी मुझे इस इमेज को प्रॉपर एडजस्टमेंट के लिए मुझे चांस मिलेगा। तो ये आप dog देखोगे इसके अकॉर्डिंग बहुत स्मॉल है, तो ये टॉप इसका हेड ये होना चाहिए और बॉटम इसका लेग का होना चाहिए। तो आप इसको थोड़ा सा स्केल ले लो और हर एक एंगल से आप मतलब यूनिफॉर्मली स्केल करना है तो आप क्या कीजिए, एस प्रेस करके करो इसको, एस प्रेस करके धीरे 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 हो सके तो आप शिफ्ट प्रेस करके स्लाइटली आप ड्रैग करो तो यूनिफॉर्मली दोनों तरफ से ड्रैग होगा। तो मैं dog को देखता हूँ कि बॉटम एंड टॉप अप्रोक्सीमेट मिल गया अभी, इसका टॉप और बॉटम लेग का करीब करीब इसमें पैरेलल मिल रहा है। तो चलो मिल गया, यही मेरा एक मेजरमेंट था। बाकी का ये जो हाइट वगैरह सब ठीक होगा, इसका लेंथ होगा, तो बाकी अब डिलीट कर दें प्लेन का, इसकी ज़रूरत नहीं है। चलिए आप इसको रख सकते हो क्योंकि ये ये एलिमेंट से मैं आगे चलूँगा जो हमारे पास बाय डिफॉल्ट क्यूब है। तो बाय डिफॉल्ट क्यूब को टैब प्रेस करके तो पहले आप एडिट मोड में जाते हो या जाना पड़ेगा।
अगर आप इसमें एक प्लगइन्स होता है, अगर आप एक्टिवेटेड हो, अगर आपने एकदम लेटेस्ट एडवांस वर्जन यूज कर रहे हो तो आपको मिलेगा आई थिंक टूल में या एडिट करके यहाँ पे मेनू मिलता है। अगर नहीं मिल रहा है ये चीज़, मतलब जो वर्जन मैं यूज कर रहा हूँ, मैं वर्जन यूज करता हूँ, कर रहा हूँ two point eight three point four, that means कि इसमें वर्जन जो अपग्रेड होता है तो हमेशा आप अपने सॉफ्टवेयर को अपग्रेड कर सकते हो आप, मतलब हर एक महीना में या पंद्रह दिन में कुछ तो अपग्रेडेशन होता है, एक पॉइंट का कुछ एड एडॉन्स होते हैं। तो वैसे ही अभी जो लेटेस्ट एडॉन्स है वो एक दो वर्जन प्रीवियस जो आप यहाँ से लोड कर लो, बाय डिफॉल्ट एक्टिवेटेड नहीं होते तो आप प्रेफरेंसेस में जाएंगे, प्रेफरेंसेस में जाने के बाद एडिट मेनू के बाद आप एडॉन्स में जाओगे, ठीक है। एडॉन्स में आपको एक यहाँ पे लिखना है ऑटो मिरर करके एक आता है, A U T O, auto mirror करके आपको मिलेगा यहाँ पे एक प्लगइन्स, इसको टर्न ऑन कर लो। जैसे आप टर्न कर, करोगे आप एडिट कमांड यहाँ पे एक, एक अवेलेबल हो जाता है, देन क्लोज दैट. तो ये एडिट कमांड क्या है, एडिट कमांड पे जाओगे तो आपको ऑटो मिरर का एक यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे जो ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड है उसको डायरेक्टली ऑटो मिरर करेगा। तो चलो आप अभी ऑब्जेक्ट मोड पे आ जाओ by pressing tab, then X axis पे आप ऑटो मिरर ऑन कर लो। जैसे आप यूज क्लिप भी ऑन रखिए तो ऑटो मिरर जैसे आप करोगे और फिर टैब प्रेस करोगे तो आप देखोगे कि बीच में एक लाइन अपने से डिवाइड कर दिया, दो पार्ट में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो इससे क्या हो रहा है बेनिफिट, आप एक वर्टेक्स को सेलेक्ट करके आप जी प्रेस करके ग्रैब करके देखो तो equally both side it will working. And ये आपका जी प्रेस करके आप देखोगे तो आप देखोगे कि ये जेड एक्सिस पे चल सकता है, वाई पे चल सकता है, बट एक्स पे लेफ्ट राइट नहीं होगा, कभी भी नहीं है। आप कोशिश कर लो तो एक्स पे नहीं जाएंगे, एक्स पे नहीं जाएंगे क्योंकि ये यूज क्लिप्ड है। ये क्या होता है, अगर आप यहाँ पे मॉडिफायर पैनल पे जाओगे इसके तो आप देखेंगे यहाँ पे क्लिपिंग टर्न ऑन है। अगर क्लिपिंग ऑफ कर दोगे तो आप लेफ्ट राइट जा सकते हो, तो आप ट्राई करके देख सकते हो। कभी-कभी ऐसा सिचुएशन होता है कि मैं लेफ्ट राइट भी जा सकता हूँ बाय प्रेसिंग जी, तो जैसे ये ओपन हो सकता है, बट अभी इस केस में नहीं चाहिए मुझे, बहुत दोनों को इस बॉर्डर को स्ट्रिक्टनेस चाहिए, तो जस्ट क्लिक ऑन क्लिपिंग। तो क्लिपिंग ऑन रहेगा तो आपका कोई प्रॉब्लम्स नहीं, बीच का एरिया को आप गैप नहीं दे सकते हो, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो चलिए अभी जो मिनिमम अकाउंट अमाउंट्स के ऊपर जो वर्टेक्सेस है आप जंप करो थ्री प्रेस करके साइड व्यू पे और शिफ्ट प्रेस करके आप थोड़ा सा इसको जूम करके आप देखो और शिफ्ट जेड प्रेस कर दो, तो ये क्या होता है वायर फ्रेम मोड में जाता है। आप जल्दी जल्दी इसको आप सेटिंग करने की कोशिश करो कि कहाँ से आपको स्टार्ट करना है। तो चलो मैं यहाँ से बैक इसका टेल से स्टार्ट करता हूँ। तो सपोज ये इतना थिकनेस होगा फर्स्ट टाइम में, और dog का ये जो पार्ट जा रहा है जस्ट ऐसे जा रहा है, ये जो हिडन है लेग के वजह से, तो आप इसको थोड़ा सा मेंटेन करो कि ये ऐसे जाएंगे। लेकिन मैंने साइड से इसको मेंटेन किया। साइड के बाद आ, हमें देखना पड़ेगा फ्रंट में, या फ्रंट में नहीं, आप ओवरऑल अगर पर्सपेक्टिव पे जाओगे तो भी समझ में आएगा। तो आप वन प्रेस करके देखो, तो अभी इधर से भी मुझे कहाँ जाना चाहिए, तो जी प्रेस करके मैं इसके जैसे बैक साइड का एग्जैक्टली जो मेजरमेंट होगा उसके हिसाब से हम मैं रख, रखता हूँ इसको। तो फ्रंट साइड से अगर मैं मिला लेता हूँ, ये बैक पार्ट का हो गया, तो बैक पार्ट वाला जो ये पार्ट है, मतलब ये थोड़ा श्रिंक डाउन होगा आगे की तरफ, तो इसे जी प्रेस करके थोड़ा सा श्रिंक कर दो, जैसे टेल का बैक का पार्ट हो गया। और ये जो ब्रॉड होगा तो थोड़ा सा ब्रॉड होगा, लाइक इतना चलेगा। ये तो एक ओवरऑल बेसिक शेप से आप मूव करके देख लो इधर लाइक दिस। तो चलिए आगे बढ़ो। अब अगर मैं देखूं ये ऐसे बिल्कुल फ्लैट टर्न नहीं होगा, शिफ्ट जेड प्रेस करके देखो आप, तो ये फ्लैट टर्न नहीं होना चाहिए, इट शुड बी राउंडेड। तो राउंडेड के लिए एक ही आपके पास टूल्स है जो कंट्रोल आर से आप यहाँ पे एज बढ़ा सकते हो, क्लिक करो, then you will see like ये फ्रंट होगा। तो चलो इसको अगर मैं राउंडिटी देना चाहता हूँ अभी जस्ट, तो जेड जी प्रेस करके थोड़ा सा इसको राउंड शेप बनाने की कोशिश कीजिए, समथिंग लाइक ये, by pressing G and this one also by pressing G। तो बीच में एक डिविजन्स पड़ने से क्या होता है कि एक राउंडेटिव आना शुरू हो जाता है, जो हमें हमें आगे जाके ये रिक्वायर्ड होगा इसके हिसाब से लो पॉली में। चलो अब थ्री प्रेस करो, फेसेस सेलेक्ट करो by pressing shift both faces, then jump on side view and go continue by pressing shift Z. Shift Z से क्या होता है कि आपको वायर फ्रेम में दिखेगा। अब ई प्रेस करो, ड्रैग करो, एस करो, स्केल अप करो, फिर ई प्रेस करो, एक्सट्रूड करो और जी प्रेस करो, थोड़ा सा मेंटेन करो इसको। और जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली ये थोड़ा सा ब्रॉड होगा, लेकिन अभी जो मेरा बैकग्राउंड में जो इमेज जो रिक्वायर्ड है उसके हिसाब से मैं जाऊंगा तो अच्छा होगा। तो चलो फिर से आप ई प्रेस करो, फिर से ड्रैग करो और यहाँ पे लाने के बाद थोड़ा सा एस सिलेक्शन करके एस पे क्लिक करके आप थोड़ा स्केल अप करो और जी प्रेस करके थोड़ा सा मिलाते जाइए यहाँ तक। फिर ई प्रेस करो, ड्रैग करो और एस प्रेस करो, स्केल अप करो, फिर ई प्रेस करो, ड्रैग करो। अब यहाँ ये जो जो दोनों आए इनको हम थोड़ा सा रोटेट ऐसे फॉलोअप में ले जाना चाहते हैं, तो क्या करना है, वन प्रेस करके आप पहले वर्टेक्स से सेलेक्ट करो, आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट करो इस एंगल पे और थोड़ा सा जी प्रेस करके यहाँ रखो। Do same for this also, this selected, press R then drag and rotate this, थोड़ा सा रोटेट कर लो और इसके लिए भी वही करो, आर प्रेस करके आप रोटेशन कीजिए थोड़ा सा ड्रैग करके और जी प्रेस करके थोड़ा सा सेट कर लो इसको ऊपर तक। तो ये जैसे से ब्रॉड हो रहे हैं, आप एक बार आप देख सकते हो पर्सपेक्टिव पे जाके कि ये ब्रॉडनेस जो है यहाँ तक बहुत पिक पे होता है बॉडी के हिसाब से। तो ये जहां तक आए हैं हमारे, मतलब ये पार्ट, तो ये ऑलमोस्ट ठीक जा रहा है, बट आप थोड़ा सा वर्टेक्स सेलेक्ट करके आप फ्रंट का जितना आना चाहिए आप फ्रंट पे सेलेक्ट करके चलो ठीक जा रहे हो आप ऑलमोस्ट। जी प्रेस करके थोड़ा सा ब्रॉडर करेंगे, इतना इतना इनफ है, बाकी तो हेड का पार्ट ऊपर जाएंगे तो फिर होंगे ब्रॉड। तो चलो ठीक है।
ये किया शिफ्ट जेड प्रेस करके देखिए आप अभी तक का आपका ऐसा कुछ बिल्ड हो रहा है शेप। अब जस्ट आगे जाओ by pressing three, then select both by hold on shift both faces, then again jump in side view. और यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा सा आर प्रेस करके आप इसको रोटेशन कर लो, इस एंगल पे चलेगा। फिर ई से एक्सट्रूड और जी से ग्रैब करके मैं इस जगह पे रखता हूँ और फिर आर से रोटेट कर देता हूँ, इसका फॉलोअप ऐसे जाएँगे। और अगेन प्रेस ई एक्सट्रूड, ठीक है। और ये एक्सट्रूड करके आप यहाँ पे क्या करोगे, आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट करके इस वे में ले जाओ और फिर जी प्रेस करके थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। शिफ्ट जेड प्रेस करके रखो ताकि आप वायर फ्रेम में देखो इसको। फिर अगेन ई प्रेस करके एक्सट्रूड करेंगे, ये माउथ का जो नीचे का पार्ट जाएगा ऐसा, ठीक है। और थोड़ा सा स्केल डाउन करेंगे बाय प्रेसिंग एस, ओके। चलो इतना करो, ज्यादा नहीं, इतना रखो। और फिर से ई प्रेस करो, एक्सट्रूड करो और आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट कर दो। अभी स्केल नहीं करने की जरूरत पड़ेगा आपको। वन प्रेस करके थोड़ा सा वर्टेक्सेस को सेलेक्ट करे, करेंगे और जी प्रेस करके थोड़ा सा इस प्रोपोर्शन से लेके जाओ आप इसको। ये पार्ट को बिल्कुल मैं छोड़ दूंगा अभी माउथ के लिए लगभग यहाँ तक। बाकी को थोड़ा सा आपको लगता है एडजस्ट करना है तो एडजस्ट कर लो आप। बाकी तो इतना लो पॉली में नहीं रह गए model, और भी पॉलीगन्स आएंगे इसके अंदर। तो अभी तक जो हमने यहाँ तक एक्सट्रूड किया ये चलो ठीक है। और फाइनली आप थ्री प्रेस करके इधर का जो टॉप का फेस सिलेक्शन कर लो बोथ साइड का, जैसे फ्रंट का ये इधर सेलेक्टेड नहीं है। इसमें अच्छी बात है कि जो पॉइंट है उधर ही सिलेक्शन दिखा रहा है। अगर मैं इधर सेलेक्टेड रहता तो इधर दिखता ऑरेंज कलर का, तो ये अच्छी बात है। ई प्रेस कीजिए और एक्सट्रूड करके यहाँ ले जाइए और एस प्रेस करके इसको बिल्कुल छोटा कर दो, एकदम आगे जाके थोड़ा सा राउंडिटी लेगा ऐसा कुछ। बाद में हम देखेंगे कैसा करना है। फिलहाल हमें क्या करना है, यहाँ से ये, ये जो पार्ट गया है वन प्रेस करके वर्टेक्स मोड में जाएंगे और इसको जी प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर दो इसे। ये माउथ बीच में कट करेंगे, कुछ ऐसा रहेगा, चलेगा। फिर यहाँ तक रखते हैं। अब यहाँ का जो दो फेसेस हैं, like this faces and सिर्फ select this face, both face selected. अब इधर की ओर एक्सट्रूड करेंगे तो E for extrude, then drag, then S for scale और जी फॉर ग्रैब। तो ग्रैब करके रखेंगे, प्लस आर फॉर रोटेशन भी कर लो। देखो कितना आसान है इसमें modeling करना। फिर G for grab, then maintain this, फिर ई फॉर एक्सट्रूड, फिर R for rotation, G for grab, S for scale, इतना करने के बाद आप बढ़ते जाइए आगे। अब मुझे लग रहा है कि एक बार और अगर मैं कट कर दूं इसको, एक्सट्रूड कर दूं तो एक काम बन जाएगा इसके। और चलो ठीक है, थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर सकते हो, वन प्रेस करके थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं हम। जी प्रेस करने के बाद ये माउथ का लोअर एरिया यहाँ से अगर मैं कट करूँगा फीचर में, तो मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ फिलहाल ऐसे। दोनों को स्पेसिफाई कर सकते हैं यहाँ से कि दोनों दो भाग में, सॉरी इसको ड्रैग करके ले जा सकता हूँ। तो पहले थ्री प्रेस करने के बाद इस फेस को सेलेक्ट करेंगे, ई प्रेस करेंगे, एक्सट्रूड करेंगे और इसे इधर से रोटेशन करके फिर से ये इस फ्लो में ले जाएंगे। ओके, फिर स्केल करोगे, एस सेलेक्ट करके थोड़ा सा कम कर दो और फिर जी प्रेस करके यहाँ पे मिला दो, फिर ई प्रेस कीजिए और फाइनली यहाँ पे जाके इस फोर स्केल करके एक ऐसा शेप बना देते हैं, मतलब थोड़ा सा ऐसा। तो चलिए ऑलमोस्ट अगर मैं इसको भी एक्सट्रूड करना चाहता हूँ हो जाएगा। ई फोर एक्सट्रूड करके आप थोड़ा सा इसको निकाल के रख दीजिए, बाकी को आप इस प्रेस करके थोड़ा सा स्केल कर दो, जी प्रेस करके मेंटेन कर दो। तो जो भी ऐसे ऐसे कटआउट मिल रहा है अभी बिल्कुल लो पॉली में हमें सोचना है। यहाँ पे वन प्रेस करके थोड़ा सा वर्टिसेस को थोड़ा सा लाइन अप कर दो, back this one back this one back, थोड़ा सा ऐसे बिल्कुल अल्ट्रा लो पॉली में बनेगा ये। तो लो पॉली के हिसाब से हम पहले जाएंगे, फिर हमें आगे का काम करना है। तो चलो इतना अगर मैंने ऐसा बना दिया चलेगा, छोड़ दो अभी ऐसा करके। ये अपर माउथ के लिए हुआ, ये मैं इसको थोड़ा सा मेंटेन यहाँ पे कर देता हूँ, चलेगा। तो ऐसा कुछ बेस बन गया। अभी कान का भी अगर मैं इधर से निकाल देता हूँ तो चलो एक बार हमें कुछ डिविजन्स भी ऐड करने पड़ेंगे, फिर हम मैं लेग को एक्सट्रूड करूंगा सिमिलर वे में, और हम यहाँ से मिलाते हैं कि ये क्या-क्या हमारा प्रॉब्लम्स हुआ, कैसा फेस जाना चाहिए था इसके बॉडी फेस के हिसाब से। चलो शिफ्ट जेड प्रेस कीजिए एक बार, तो आप देखोगे कि जो जहां से हमारा नेक स्टार्ट होता है लाइक दिस वन, तो hold on alt then click on it this edge, और इसे थोड़ा सा एस प्रेस करके स्केल करो थोड़ा सा, और सिमिलरली इसे भी alt then select on this and this one also, sorry इस पे क्लिक करो, फिर इस पे क्लिक करो शिफ्ट प्रेस करने के बाद, तो ये दोनों सेलेक्ट हो जाएगा एक बार में। और फिर इन्हें भी थोड़ा सा इस प्रेस करके थोड़ा सा हम मिला लेते हैं ऐसे राउंडिटी में। तो चलिए ये हो गया। तो ये जो बैक पार्ट होगा प्लस आगे का पार्ट होगा करीब करीब ऑलमोस्ट ठीक है। इसे भी थोड़ा सा स्लोप कर लो उसके हिसाब से, बेसिकली ये करना पड़ता है थोड़ा सा, तभी आप एक प्रॉपर शेप मिलेगा आपको कैरेक्टर का। तो चलिए ऐसे टूनी कैरेक्टर है, not hundred percent real but बहुत ही क्यूट कैरेक्टर ये लगता है देखने में। मैं काफ़ी दिनों से इस कैरेक्टर को देखा तो मुझे अभी लगा कि चलो इसी पे मैं फर वगैरह मैं बता दूं।
जो डिमांड है उसके हिसाब से। तो चलो इट्स ओके। अब इतना एरिया को आप सेलेक्ट कर लो बाय डिफ़ॉल्ट, लाइक ऐसे नॉर्मल मोड से, देन ऑल सेलेक्टेड, सॉरी इसे छोड़ के डिसेलेक्ट कर लीजिए इसको, और इसे थोड़ा सा जी प्रेस करके थोड़ा सा इसको ड्रैग कीजिए, और जो बचा हुआ है सिंपल यहाँ से this and this selected and this selected this selected all, थोड़ा सा घुमा के देखिए, और इसे भी जी प्रेस करके इसको और थोड़ा सा श्रिंक डाउन करो, और फाइनली जो फाइनल लास्ट का है उसको भी थोड़ा सा जी प्रेस कर श्रिंक डाउन कर दो। तो कुछ ऐसा हो गया। बट यहाँ पे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा और फ्लैटनेस हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, तो आगे मुझे वो भी डिवीजन इसमें ऐड करने पड़ सकते हैं उसके अकॉर्डिंगली। तो आप देखो डिवीजन बहुत ही अल्ट्रा डिवीजन लो डिवीजन पे है सब। अब सिंपल आप स्कल्पटिंग करोगे इसके आगे तो हमें लो डिवीजन पे निकालना ठीक है। तो आज हम बेसिक पूरा कंप्लीट कर लेंगे, देन नेक्स्ट पार्ट जो होगा उसमें मैं बताऊंगा स्कल्पटिंग करके इसको कैसे फाइनलाइज करेंगे model को। तो आज चलो ओवरऑल हम मैं बेसिक इसका फॉर्म बनाता हूँ तो देखते हैं। तो चलो कंट्रोल आर प्रेस कीजिए, अब कुछ डिविजन्स हम ऐड करेंगे। कंट्रोल आर, ये कान के लिए अगर मैं यहाँ से एक्सट्रूड करूंगा तो प्रॉब्लम होगा, तो कंट्रोल आर सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे एक लूप डाल दो, तो ये लूप अंडू कीजिए, राइट क्लिक कीजिए, तो ये पूरा नीचे भी लूप रिक्वायर्ड था, यहाँ भी था, तो लूप में था तो चलो हो गए। एक लूप मैं यहाँ पे डालूंगा इसको, राउंडिटी फीचर में होगा हमारा, तो control R then drag and insert one and click again, तो एक इधर भी बन गया। और जो बचा हुआ जो बाकी का जो यहाँ पे जो मैसिव गैप्स हैं इसको भी भरेंगे। कंट्रोल आर, एक यहाँ पे क्लिक, देन कंट्रोल आर, एक यहाँ पे, देन क्लिक, हो गया। तो इस तरीके का जितना भी हमने डाला है मेश बेसिक बन गए ये, है ना। अगर आपको एक बार लगता है कि थोड़ा सा स्मूथ कर ले तो आप कर सकते हो, लेकिन चलो अभी उतना करने की ज़रूरत नहीं है। अभी अगर मैं लेग के लिए रिक्वायर करूंगा तो आप देखोगे फ्रंट की आगे का जो लेग होंगे इसके, वो शायद ये होगा, बीच में ये छोड़ देगा, यहाँ पे सेप गैप रहेंगे, तो चलो वो भी हो जाएगा हमारा। तो आप एक बार साइड व्यू में जाओ बाय प्रेसिंग थ्री और देखो कितना एरिया ले रहा है लेग के लिए। तो ये लेग के लिए ये छोड़ के बाकी इसे और इसे और इसे इसे सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो थ्री प्रेस करो, then select this and this and this, all selected, extrude, simple extrude कर लो इसे, और शिफ्ट जेड प्रेस करके आप वायर फ्रेम में रखो, फिर एस फोर स्केल कर लो इसको, स्केल हो गए, जी फॉर ग्रैब यहाँ पे रखिए जैसे ग्रैबिंग है ये, और आर फॉर रोटेशन। तो रोटेशन कौन सा एंगल पे होगा, एक्स पे होगा आई थिंक, एक्स पे वाई पे होगा, तो वाई एक्सिस पे मतलब ये सीधा रखेंगे। अब एक चीज बहुत बड़ा चीज देखना होगा, आप पर्सपेक्टिव या फ्रंट पे जाके, ओ सॉरी फ्रंट पे देखो तो ये बहुत अजीब सा जा रहा है, इधर नहीं जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए। तो जी प्रेस करके आप थोड़ा सा मेंटेन करो इधर, इसके हिसाब से बाकी का जो गैप होगा हम पूरा करेंगे, है ना। ये एक्चुअली आगे का पोर्शन है, दैट्स वाई ऐसा दिख रहा है। तो ये हमें मिल गया, ये आगे का पोर्शन में कितना जाएगा, तो डेफिनेटली ये ये जो पार्ट हो, होगा, शिफ्ट जेड प्रेस कीजिए, तो अभी आप इसको राउंडिटी कर सकते हो ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे ये शेप देखिए, ये शेप कैसा है, एकदम बिल्कुल फ्लैटन है। तो चलो राउंड करते हैं, एजेस को पकड़ के टू प्रेस करके एक एज को सेलेक्ट करो और जी प्रेस करके ग्रैब करो, थोड़ा सा राउंडिटी मेंटेन होंगे इसके। और then this selected make and this selected, this also selected, मतलब ये थोड़ा सा कम करो और इसे सेलेक्ट करके थोड़ा सा नियर बाय यहाँ करो। तो आप देखोगे थोड़ा सा राउंडिटी की तरफ जा रहा है हमारा मिस, ओ ओके। और जी दिस सेलेक्टेड जी प्रेस करके ग्रैब कर लो यहाँ पे और इसे भी थोड़ा सा ग्रैब कर लो इधर। तो ऑलमोस्ट मुझे एक राउंडेड शेप मिल रहे हैं, ठीक है। और ये शेप को अगर मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ by pressing one vertex selected mode then G and इसको यहाँ रखता हूँ, तो थोड़ा सा ये इसका जो राउंडनेस है मेंटेन हो जाएगा, जो हम आगे से देख सकते हैं ऐसा जो जा रहा है ऐसा लगे। तो इन सबको भी आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए जो रिक्वायरमेंट होगा उसके हिसाब से, तो एक जस्ट आपको एक model दिखने लगेंगे इसमें। और ये this click and control click here, तो ये सेलेक्टेड है, बिल्कुल फ्लैट आना रहा है। इन सबको थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा, राउंडिटी के हिसाब से मेंटेन करने पड़ेंगे आपको, तो वो तो कॉमन चीज़ है, आपको करना पड़ेगा वो, ठीक है। जो हमने नए नए डिवीजन डालते हैं तो उसको मेंटेन करना पड़ता है तो राउंड के हिसाब से। और यहाँ से कंट्रोल क्लिक करूँगा मैं यहाँ पे, देन जी प्रेस करके थोड़ा सा इसको भी मिला लूँगा, तो कुछ ऐसा हो जाता है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा राउंड एक मैनुअली कर लो, एक जस्ट आइडिया होंगे। और अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फेस मोड में जाके ये फेसेस को सेलेक्ट करो and jump on side view और शिफ्ट जेड प्रेस करके वायर फ्रेम में रखिए, ई प्रेस कीजिए, अब ड्रैग करो, एक यहाँ पे लाओ। यहाँ पे लाने के बाद थोड़ा सा स्केल कीजिए, एस फोर स्केल, और, और साइड में ही रहो, और R for rotation in this way. तो ये जितना हुआ अभी ऐसा कट हो गया, स्ट्रेटली आया। यहाँ पे कंट्रोल आर प्रेस करके अगर बीच में एक कट लगा दो तो चलेगा, ताकि आपका एक बेसिक प्रोपोर्शन आपका बिल्ड रहेगा। जी प्रेस करके इसको ग्रैब करके थोड़ा सा आप इसके अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लीजिए जैसा रिक्वायरमेंट है, और बाद में, बाद में हम देख लेंगे और भी क्या चाहिए उसके हिसाब से। चलो इस सबको सेटिंग्स करके यहीं तक रखिए इसको, and this one also here. और अगेन नीचे का सिर्फ सिलेक्शन कर लीजिए, नीचे का पार्ट, और जी प्रेस करो फिर से, सॉरी ई प्रेस करो, एक्सट्रूड करो और जी प्रेस करके आप सेटिंग कर लीजिए, आर प्रेस करके रोटेट कर लो। इसका फ्लो इधर से जाएंगे, फिर यहाँ रहेगा, फिर आर प्रेस करके रोटेट करो, फिर जी प्रेस करके यहाँ, मतलब कुल मिला करके आपको एकदम इसका आउटलाइन को एडजस्ट करोगे, बहुत इजी होता है इसमें स्टार्ट कर, करना। और फिर से अब देखो इसका ऐसे एकदम कट आगे की तरफ जाएंगे, तो मैक्सिमम मैं आर प्रेस करके इसको ऐसा रोटेट करके रखूंगा और जी प्रेस करके एकदम बिल्कुल रखूंगा, जी फिर ई प्रेस करके एक्सट्रूड करूंगा एक बार, फिर आर प्रेस करके रोटेट करूंगा, जी प्रेस करके इसके ऊपर रखूंगा और फिर से ई एक्सट्रूड करेंगे, फिर आर से रोटेशन करेंगे और फिर से एस फॉर स्केल कर लो, थोड़ा सा चलेगा, जी फॉर आप ऊपर लेके चले जाओ, फिर E for extrude last final और एस फॉर स्केल करके छोड़ दो। तो अभी जैसा भी ये बना है उसके हिसाब से मैं ऑलमोस्ट इसको मेंटेन कर दिया ऐसा कि इसका ऐसे है, जो भी है लेग होंगे तो लेग का जो प्रोपोर्शन एक बेसिक मैंने लगा लिया, बाकी तो स्कल्पटिंग पे मैं इसको निकालूंगा। तो फ्रेंड ऐसे ही है, बहुत आसान है। अभी हम मैं सिंपली क्या करूँगा, वही चीज़ मैं उसके लिए भी करूँगा बैक लेग के लिए। तो बैक लेग में आप जाओ यहाँ पे, तो आप देखोगे बैक लेग का जो एरिया है which is very huge area, मतलब एक को छोड़ कर एक दो तीन चार यहाँ तक अगर एक्सट्रूड करूँ तो एक ऊपर का मसल्स बन जाएंगे। तो आप थ्री प्रेस करो, शिफ्ट सेलेक्ट करके यहाँ यहाँ सिलेक्शन कीजिए, सॉरी ये नहीं, इस पॉइंट पे जाओ, then this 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 selected, आप इसको भी सेलेक्ट कर लो, चलेगा। और इतना सिलेक्शन करेंगे और एक बार क्या करेंगे, आप पर्सपेक्टिव पे जाके देखो, ये जो सिलेक्शन होंगे तो अजीब सा लग रहा है, है ना, लेकिन अभी करना भी पड़ेगा। बीच में मैंने ऐसी गैप छोड़ा है एक यहाँ पे, तो चलो ठीक है। पहले क्या करो, यहाँ पे एक आप आई प्रेस करो और ये आई करने के बाद आप क्या होगा, एक ऑफसेट मिल गया यहाँ पे। तो ये ऑफसेट से बेनिफिट मिलेगा कि जो हम यहाँ पे चाहते हैं वो कर सकते हैं प्रॉपर प्रॉपर। तो आप थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लो, राउंडिटी मेंटेन कर लो, इसके राउंड शेप में आएंगे यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ जाएंगे, ये यहाँ जाएंगे, ये यहाँ जाएंगे, ये यहाँ जाएंगे, this should be here and this should be here. तो जो शेप आएंगे इसका राउंडेड शेप में, जैसा हमने पहले किया है वही मैं यहाँ भी करने जा रहा हूँ। फिर से सेलेक्ट कर लो इसे, सॉरी हाँ ठीक है, this and this and this, shift press करके ऑल सेलेक्टेड यहाँ से यहाँ तक, and extrude down, E press करके एक्सट्रूड करो तो ये सीधा जाता है। फिर आर प्रेस करके हम ये घुमा लेते हैं इधर, ठीक है, इस एंगल पे, और फिर जी प्रेस करके नीचे खींचते हैं। तो ये जैसे ये मैं कर रहा हूँ ये ठीक है। फिर आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट करो स्पेसिफिक एंगल के ऊपर, और आर प्रेस करके जेड एक्सिस पे थोड़ा ऐसे रखो। तो चलो ये हो गया, अजीब सा लग रहा है। आप साइड व्यू में जाइए, जंप कीजिए और देखो मिलाना पड़ेगा। शिफ्ट जेड प्रेस करके इसमें जाके, है ना, इसको मेंटेन कीजिए। जी प्रेस करके ग्रैब करो, एस से स्केल करके इसको स्केल डाउन करो अब यहाँ से, और आर से रोटेशन कर लो इस एंगल पे, और जी से थोड़ा सा अपर रखो यहाँ जहाँ से बेंड हो गए यहाँ से, और फिर से ई प्रेस करके एक्सट्रूड यहाँ तक लाएंगे, देन जी प्रेस करके इसको यहाँ प्लेस करेंगे, एस प्रेस करके स्केल डाउन कर देंगे या इतना, और ई प्रेस करके फिर से एक्सट्रूड करेंगे, यहाँ पे आर से रोटेशन करेंगे, फिर जी से ड्रैग करेंगे, एस से स्केल करेंगे, ठीक है, फिर आर से रोटेशन करके और फिर इसे एक्सट्रूड कर लो, यहाँ तक लाओ, आर से रोटेशन करो, जी से ग्रैब करो, थोड़ा सा कहाँ ग्रैब करके रखना है, और आर से रोटेशन करो। फिर सिमिलरली जैसे हमने आगे किया है, फिर से ई प्रेस करो, रोटेशन कर लो, जी प्रेस करके प्लेस करो यहाँ पे, एस प्रेस करके स्केल करो, फिर ई प्रेस करो, एक्सट्रूड करो। तो चलो इस तरीके से जो हमने किया और हमारा एक ऐसा एक शेप बन गया, इस पर स्केल करके चलो एक शेप बन गया ऐसा। तो जैसा भी शेप बना इसको आप एक बार थोड़ा सा मेंटेन कर सकते हो, वन प्रेस करके, जैसे ये जी प्रेस करके ग्रैब करके इस कोने पर रखता हूँ तो ऐसा बनेगा यहाँ पे, ऐसा। बस एक ओवर ओवरऑल एक शेप बना लो, बस ये आज का काम खत्म हो जाएंगे आपका। फिर आगे का देखेंगे, बहुत ही Easy प्रोसेस होने वाले हैं, तो उसी प्रोसेस से हम सीखना है हमें। And just go just go, हाँ यहाँ तक आउटलाइन तक मिला लो ऑलमोस्ट, ओके सॉरी हो गया है। तो अगर आपको लगता है कि यहाँ पे एक आध कट और लगा दे, कर्वनेस है, तो जस्ट डू दिस, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप यहाँ सिलेक्शन करके जी प्रेस करके ग्रैब करो, यहाँ पे थोड़ा सा रख लो इनको, इसको बीच में रखो, यहाँ पे मेंटेन कर लीजिए इसके हिसाब से, बस यही इंपॉर्टेंट है अभी, लाइक दिस। तो ये जितना भी कट्स निकला इसके हिसाब से अगर आप जी प्रेस करके थोड़ा सा इनको मेंटेन कर लो इसके हिसाब से, ये थोड़ा सा इस बेस पे लेके चले जाइए सबको, तो ऑलमोस्ट ठीक है, डन।
हो गया। इसी तरह से यहाँ पे जो कुछ बाकी पड़ा है आप थोड़ा सा मेंटेन कर लो, आपके जस्ट आगे इजी हो जाएंगे सब चीज़ फिर। ओके, बहुत ही इजी तरीके से इसको आप ले जा सकते हो आगे के अब प्रोसेस को। तो सबसे बड़ा चीज़ आपने अभी तक जो model में आपने देखा, सीखा, समझा क्या है कि बहुत ही सही तरीके से जैसा शेप रिक्वायर होता है उसका डिविजन्स कट करो। और आज का स्टेप इतना ही हम समझेंगे, बेस ओवरऑल बन जाते हैं, उसके बाद अगला टॉपिक में हम कवर करेंगे आगे का। ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम लगता है, आर्ट काम है तो थोड़ा सा वर्क लेके करो काम, अच्छी बात है। अभी टेल का पार्ट बचा है ऑलमोस्ट, तो एक बार आप देखिए कैसा बना आपका शेप। शिफ्ट जेड प्रेस करके देखेंगे तो अजीब सा बन गया बाबा, ये तो अजीब बना है। चलो ठीक है, इसमें हम एक काम कर सकते हैं कि ये इन सबको थोड़ा सा आप एडजस्ट करना पड़ेगा, वो कोई दिक्कत नहीं है। तो आप एडजस्टमेंट करोगे, आपको थोड़ा सा पहले, अ, शिफ्ट जेड प्रेस करके, अ, सेलेक्ट कर लीजिए इतना एरिया को, एक लेग का वन साइड का, एंड शिफ्ट जेड प्रेस करके देखो, जी प्रेस करके आप करीब यहाँ तक लेके आ, आ सकते हैं। और जो एक, अ, चीज़ है यहाँ से, ये जो गैप हो रहा है इसको कम कर दीजिए तो आपका काम बन जाएगा। जी प्रेस करके इसको यहाँ लाओ, फिर इसे इसे, अ, जी प्रेस करेंगे और ग्रैब करके थोड़ा सा इधर लाएंगे तो ये राउंडिटी जो है इनमें आना शुरू हो जाता है। बाकी सबको बैलेंस कर दीजिए एक बार। सो अच्छा है। हम्म, इतना भी अगर आपका बना हुआ है तो अब प्रॉब्लम नहीं होगा, आगे हम बढ़ सकते हैं। बहुत आसान तरीका से मैं बता रहा हूँ ये modeling आपको, और ध्यान से देखिए, सीखिए। अभी आगे जब मैं जाता हूँ यहाँ पे इस इन सब चीज़ों को देखने, तो सेलेक्ट कर लो शिफ्ट जेड से, अ, ऐसा इतना तक, और फ्रंट पे जाएंगे और फ्रंट पे जाने के बाद देखेंगे कि भाई ये एग्जैक्टली कहाँ होना चाहिए था। जी प्रेस करके आप देखो यहाँ पे होगा, अ, पीछे का है, हाँ यहाँ पे, और आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट करो, जी प्रेस करके थोड़ा सा और फैला दो इधर, और इस स्केल करो एक्स एक्सिस पे, लाइक यहाँ थोड़ा सा। तो ये हो गया ऐसा। शिफ्ट जेड प्रेस करके हम थोड़ा सा इसको मेंटेन करना शुरू करेंगे यहाँ से, जितना हो सकता है करो, और ज़्यादा ये करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी तो हम स्कल्पटिंग में जाएंगे, बट ओवरऑल हमारा एक बेस मेस बनाना पहला काम होगा। इस टेक्निक को अगर मैं करना चाहूँगा तो जो मैं बता रहा हूँ आपको, जस्ट ऐसे फॉलो कीजिए। यहाँ पे अगर, अगर आप जी प्रेस करके थोड़ा सा इसको ब्रॉड करना शुरू कीजिए तो वो लुक एंड फील आना शुरू हो जाएगा। बैक लेग का जस्ट ऐसा, कुछ ऐसा। ओके डन। तो वैसे ही आप बढ़ते जाओ, सबको सेलेक्ट करो, जी प्रेस करके मेंटेन करते जाओ। कुछ तो हो गया हमारा बेसिक ऐसा, बाकी तो मैं कर लूँगा। अभी इसका टेल के बारे में थोड़ा सा निकाल दो। तो टेल के लिए सिंपल है ना, सब चीज़ हो गया तो मैं टेल के लिए क्या सोचूंगा ज़्यादा, तो बिग चैलेंज नहीं है modeling करना या इसका। तो थ्री प्रेस करेंगे और सेलेक्ट करेंगे। देखो मैं आगे चल के इसको फर बनाने वाला हूँ, तो इसका टेल भी वैसे ही रखना पड़ेगा हमें इसके हिसाब से। तो चलो टेल को मैं यहाँ से एक्सट्रूड किया और सीधा एक्सट्रूड करके लेके जाओ यहाँ एंडिंग तक, और यहाँ पे एस फोर स्केल कर दो, कुछ इतना लास्ट में जाके रहेंगे। ओके ठीक है, थोड़ा ऐसा dog है लेकिन कुत्ता को हम मैं बना रहा हूँ तो अपने हिसाब से कर लूँगा। तो यहाँ पे कंट्रोल आर प्रेस करेंगे, दो एक कट लगाने के बाद क्लिक करेंगे और देखते हैं कि कितना लूप मैं डाल सकता हूँ। दो तीन इतना लूप डालो चलेगा, ज़्यादा पॉलीगन में नहीं रखना है। थ्री प्रेस करके शिफ्ट जेड प्रेस करके आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, एक जो टेल का शेप होगा, ऑल सेलेक्टेड जी, फिर इसे पकड़ो जी, देन दिस सेलेक्टेड जी, और इसको भी थोड़ा सा यहाँ रख दो। तो इस तरीके का चलो एक सिंपल टेल बना लो। अभी सबसे बड़ा चैलेंज है आपका कान बनाना, तो चैलेंज नहीं कर सकते हैं, अभी तो कर रहा हूँ तो कर रहा हूँ। अभी यहाँ जो ऐसे जो फ्लैटन है ना, कान का जो एरिया में आएंगे तो this selected and hold on control here, तो ये दोनों सेलेक्ट हो जाते हैं एक बार, और जी प्रेस करके थोड़ा सा राउंडिटी के लिए इधर लेके आ जाओ। ओके हो गया, सही है। अब सवाल उठता है इसका कान कैसे बनाया जाए, बिगेस्ट प्रॉब्लम। तो कान के लिए मत सोचो, इसमें जाइए, एक एरिया में देख लो कान का एरिया क्या होगा स्पेसिफिक, बाद में हम इसको मेंटेन कर लेंगे। थ्री प्रेस करके इसका आप इतना फेस सेलेक्ट करो और देखो ये कान का एरिया सफिशिएंट होगा। और फ्रंट से अगर मैं इसको जाता हूँ फ्रंट से, तो अरे बाबा इधर फ्रंट से जाओ ना, तो देखो बहुत सारे अभी डिफरेंस है, इसको भी थोड़ा सा मेंटेन करना पड़ेगा स्कल्पटिंग के साथ। और मैं जहाँ तक देख रहा हूँ कि कान का साइज ऐसे जा रहा है, तो अगर ये कान पीछे से जाएंगे ऐसे सेलेक्ट कर लो, इतना ऐसा सिलेक्शन करते हैं एक राउंड शेप मिल जाएगा, बीच में गैप मिल जाएंगे उसके लिए। आ, नहीं तो एक और कट लग सकता था यहाँ पे, लगा सकते थे, लेकिन चलो ठीक है, एक काम करो बेटर होगा, एक और कट लगा लो कंट्रोल are से पहले, और यहाँ पे एक कट लगा दीजिए, क्लिक कर दो। तो ये कट जैसे ही लगता है ना, तो हम यहाँ से सेलेक्ट अब करूँगा ये और यहाँ तक, जस्ट ये कान के लिए। तो चलो देखते हैं कान का यही शेप होना चाहिए। साइड व्यू से अगर आप जाके देख लो तो ये यहाँ से यहाँ तक जाएगा, ठीक है, और फ्रंट से वही है, चलो ठीक है। आप कुछ मत कीजिए, फ्रंट व्यू में आप जंप करो एक बार, फ्रंट व्यू में आ जाओ और ई प्रेस एक्सट्रूड करो और सीधा यहाँ तक लाइए और जी प्रेस करके थोड़ा सा यहाँ एस प्रेस करके स्केल डाउन कर दो इतना। तो चलो जैसा भी इसका कान बनेंगे ये इतना चौड़ा होगा जो भी है, थोड़ा सा राउंड होगा, ठीक है। एक दो कट्स हम लगा के थोड़ा सा राउंडिटी कर सकते हैं इसको। तो कंट्रोल आर, बीच में एक कट लगाएंगे और इस क्लिक करके इस प्रेस करके थोड़ा सा, और वही चीज़ यहाँ भी control R click click and S scale, और यहाँ पे जाके एक और, अ, कट लगा लीजिए, कंट्रोल आर एक कट क्लिक देन इस ये स्केल कर लिया। तो कुछ ऐसा एक शेप अभी हमने सिंपल बनाया है। थोड़ा सा आपको लगता है कि इसको हम थोड़ा सा ऐसे फ्लैट फ्लैटन है, इनको थोड़ा सा स्मूथ कर सकते हैं, तो थोड़ा मैनुअली भी कर सकते हो, अदरवाइज, अ, हो सकता है। कंट्रोल आर प्रेस करके यहाँ भी एक ऐड करो, क्लिक करो, देन स्केल कर लो इसको भी इतना। तो चलो इतना अगर मैं यहाँ पे एक hold on alt then click then scale करके थोड़ा सा बड़ा कर लूँ तो ऑलमोस्ट इसका मसल्स भी बिल्डअप हो जाएगा। Then this this selected, G press करके इसको भी थोड़ा सा मेंटेन कर लीजिए ऐसा। तो ऑलमोस्ट आप देखोगे कि एक बेसिक प्रपोर्शन हमारा रेडी हो गया इस कैरेक्टर का। और थोड़ी बहुत अगर मुझे लगता है कि स्मूथ कर सकता हूँ लो पॉलीगोनल, तो वी कैन डू. ओके, तो आप थोड़ी देर के लिए क्या करें इसको, हम्म, अ, आप ऑब्जेक्ट मोड पे जाओ by pressing one, then this selected object, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लो जो आपका ऑब्जेक्ट है। देन थोड़ा सा आप स्कल्प्ट मोड पे जाएंगे तो आपको अजीब यहाँ पे दिखेगा सब चीज़, और इसका एफ प्रेस करके बड़ा कर लो और शिफ्ट प्रेस करके थोड़ा धीरे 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 हल्का हल्का। तो मैं जो शिफ्ट प्रेस कर रहा हूँ तो ये स्मूथ होता है बाय प्रेसिंग शिफ्ट, जो पहले भी मैं बता चुका हूँ, इसको बार बार बताने की जरूरत नहीं है। स्मूथ का अगर स्ट्रेंथ आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा एक्सेस स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ को और कम कीजिए और बस शिफ्ट प्रेस करके धीरे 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 आप इसको थोड़ा सा मेंटेन कर दीजिए बस। ओके, बहुत इजी है, जस्ट थोड़ा सा मेंटेन करके आप छोड़ दो इनको, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा एक base, then this one also, है ना, कान इसके बड़े हैं, थोड़ा सा इन सबको सिंपल मेंटेन कर लेंगे हम। ओ इधर से जाएगा, सॉरी, ठीक है, इससे भी then this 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 all. तो ऑलमोस्ट हमारा ये बन गया। तो आज के लिए इतना ही। मैं नेक्स्ट, मैं आपको इसका स्कल्पटिंग सिखाना शुरू करूंगा।
चलो ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप, अ, अगर आपने वीडियो आपको अच्छा लगता है मेरा वीडियो तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करो और लाइक करो और कमेंट्स दो कि और आप क्या सीखना चाहते हो, जिससे मैं और अच्छे से आपको अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स का नॉलेज दूंगा, हर एक ये मैं दे सकता हूँ आपको। ओके, तो मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही आप स्टडी करते रहिए। तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय।